प्रेम कहानी जुसने लगा था चर्चा बटोरी आले भट और रनवीर सिंग के इस फिल्म और जोडी ने खूब नाम कमाया खूब पैसा कमाया और इनकी केमिस्ट्री को फैंस ने खूब प्यार किया लेकिन इस बीच सबसे ज़्यादा चर्चा अगर हुई तो वो है जहां पर कुछ फैंस ने तो ये कहा कि लिप लॉक वाला सीन जबर्दसी इस फिल्म में डाला गया तो वही इस फिल्म के डारेक्टर ने ये कहा कि आज की जो जेनरेशन है उसने कभी भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि धरमेंदर और शवाना का इस उमर में लिप लॉ जी हां शवाना अजमी की पती जावेद अक्तर ने इस फरमाई गई सीन पर अपना रियाक्शन दिया आपको बता दे रोक्यों रानी की प्रेम कहानी में भले ही लीड रोल में रन्मीर आलिया हो लेकिन सबसे जादा चर्चा धरमेंदर और शवाना को लेकर हो रही है फिल् जावेद अक्तर ने कैसा रियाक्शन दिया था शवाना ने कभी सोचा नहीं था कि सीन पर इतना हंगामा मत जाएगा जी हां जब हम किस कर रहे थे तो लोग हस रहे थे हमें चीर कर रहे थे शूटिंग के दोरान लेकर कोई इशू नहीं हुआ ये सच है कि मैंने स्क्रीन प अक्तर से पूछा तो उनके किसिंग सीन को लेकर जावेद अक्तर का कैसा रियाक्शन था उन्होंने इस बात का खुलासा किया उन्होंने कहा कि शबाना ने कहा है कि उन्हें कोई परिशानी नहीं है जी हां लेकिन जिस बात ने उन्हें जावेद को परिशान किया वो है मेर बिहेवियर जी आपको बता दे कि पूरी फिल्म के दौरान तालिया वज रही थी सीट्या माह रही थी चीर कर रही थी चीक चिला रही थी वह वैसे बैठी थी जैसे की पास में बैची एक महिला को वो नहीं जानते मैं एक्साइटमेंट की वजह से पागल सी हो गई थी लेकिन वो एकदम शान्थ होकर मेरी फिल्म को देख रहे थे तो यह थी आज की खास खबर किस तरह से शवाना ने खुद किया खुला सौन के पती जावेद को भी धर्मेंद्र और शवाना अजमी के किसी सीन पर कोई भी आप ट्रीया